तो झारखंड की सत्तारूढ़ दल कांग्रेस में आरोप प्रत्यारोप की कहानी शुरू हो गई। दरअसल प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर दो साल के कार्यकाल को जश्न के रूप में मना रहे हैं, तो इधर आलोक दुबे, लाल किशोरनाथ शाहदेव और राजेश गुप्ता प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर के कार्य।
झारखंड कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर जी का दो साल पूरा हो गया, जहां कांग्रेस भवन में दो साल बेमिसाल का नारे के साथ केक कटिंग भी की जा रही है, वहीं दूसरी ओर मायूसी भी छाई है। इसलिए ये हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि कांग्रेस के जो डेलीगेट्स हैं आलोक दुबे, लाल किशोर नाथ सहदेव और राजेश गुप्ता जी भी हैं इसमें, ये तीनों का कहना है कि दो साल बेमिसाल नहीं है, जबकि ये दो साल विफलता के साल हैं। ये किस लिए कह रहे हैं, हम इनसे बातचीत करेंगे भी। आलोक दुबे जी हमारे साथ। आलोक भैया, एक तरफ केक कटिंग करके चारों ओर पोस्टर बैनर भी पड़ गया है दो साल बेमिसाल राजेश ठाकुर जी का, वहीं आप लोग विफलता के दो साल गिना रहे हैं। आखिर क्या कारण है कि कांग्रेस में टूट है?
देखिए, आप अगर आज देखे होंगे तो मुश्किल दस लोग नारा लगा रहे हैं दो साल बेमिसाल के। प्रदेश अध्यक्ष जी अगर रात में सोने जाएं और चिंतन करें, आकलन करें, तो उनको ये समझ में आ जाएगी कि पार्टी कहाँ खड़ी है दो साल। हाँ, दो साल में बढ़ोतरी हुई है बेमिसाल, वो है राजेश ठाकुर जी के अपने व्यक्तिगत हैसियत में बढ़ोतरी हुई है, उनके पारिवारिक हैसियत में बढ़ोतरी हुई है। उन्होंने मंत्री पद का दर्जा हासिल कर लिया, सरकारी आवास मिल गए, गाड़ी मिल गए, गाड़ी के तेल मिलते हैं, सिक्योरिटी भर भर के मिलते हैं, तो उनकी व्यक्तिगत हैसियत में जरूर बढ़ोतरी हुई है। पार्टी की हैसियत में अगर कोई बढ़ोतरी है तो रामगढ़ उदाहरण है इसका, जहां हम संघर्ष के आंदोलन का वो चुनाव था, हम चुनाव हार गए, हमारी जनाधार चली गई। संगठन के जो कोर वोटर थे, दलित, आदिवासी, अल्पसंख्यक, महिला, इन चारों को जिला अध्यक्षों के मनोनयन में एक भी जगह नहीं देना आपके कोर वोट का बहुत बड़ा नुकसान हुई है। बाद में एआईसीसी के हस्तक्षेप करने के बाद भले ही आपने उसको भरने का काम किया, लेकिन तब तक चक्का पंचर हो चुका था। अब आ जाइए अपनी विफलताओं का। ऐसा कोई प्रदेश अध्यक्ष सुने हैं जो हर महीने अपने मंत्रियों को हटाता हो, बदले जाएंगे? रामेश्वर उरांव अब हटाने वाले हैं, ना ना इन्हें हटेंगे अभी, अभी बादल जी और बन्ना गुप्ता का पहले स्थान है, ना ना आलमगीर जी पहले जाएंगे।
जो प्रदेश अध्यक्ष अपने मंत्रियों की कार्यशैली पर सवाल उठाता हो, ये कितना दुर्भाग्यपूर्ण है। जो प्रदेश अध्यक्ष अपने विधायकों के खिलाफ थाने में जाकर एफआईआर करता हो, मैंने तो पचहत्तर साल में ऐसा कोई प्रदेश अध्यक्ष नहीं देखा। पार्टी के अंदर प्रदेश अध्यक्ष की ये भूमिका होनी चाहिए कि ये भूमिका होनी चाहिए कि सरकार के चारों मंत्री या गठबंधन सरकार के दूसरे मंत्रियों की क्या उपलब्धियाँ रही है, ये ज़िम्मेदारी होती है संगठन की जन जन तक पहुँचाने की।
प्रदेश अध्यक्ष जी का ये दावा है कि ये जो अभी तक दो साल है, उनका दो साल सही में बेमिसाल रहा, क्योंकि इसमें वो एक बयान भी देते हुए नजर आए हैं कि इसमें कई तरह के आयोग का भी गठन हुआ है।
हाँ बिल्कुल आइए सामने, मैं बिल्कुल बता रहा हूँ। प्रदेश अध्यक्ष जी जो योजनाओं को जन जन तक पहुँचाने में विफल रहे, ये क्या करने में सफल हुए? सही कहा आपने, बिल्कुल सही कहा। ये मुख्यमंत्री जी से जब मिलने जाते हैं तो कभी सुना कि जन घोषणा पत्र में किए गए वादों के इंप्लीमेंटेशन के लिए आज प्रदेश अध्यक्ष जी ने सरकार को अल्टीमेटम दिया। सरकार को कहा कि कानून व्यवस्था राज्य में चरमरा गई है, अगर यही स्थिति रही तो पार्टी जनता के बीच किन सवालों को लेकर जाए। कभी सुना आपने? कैसे बोलेंगे? वहाँ तो गाड़ी में चढ़ते हैं, तनख्वाह लेते हैं सरकार से। आपने कभी सुना एक एजेंडा, जन घोषणा पत्र का एक वादा प्रदेश अध्यक्ष के प्रयास से अगर क्रियान्वित हुआ है तो आप हमको उसको बता दीजिए। बोर्ड निगम कहाँ से ला रहे हैं? प्रभारी आरपीएन सिंह जी का जो चहेता है उनको आप बैठाने का बोर्ड निगम में कर रहे हैं, इसी के लिए जाते हैं आप। एकदम सही कहा आपने, ये इसी काम के लिए जाते हैं मुख्यमंत्री जी के पास। ये जाते हैं कि हमारे रिश्तेदारों की ट्रांसफर पोस्टिंग कैसे होगी, हमारे स्वजातियों को कैसे अच्छे जगहों पर मौका मिलेगा, हमारे हैसियत में कैसे बढ़ोतरी होगी, इसके लिए मिलने जाते हैं प्रदेश अध्यक्ष जी। ये यही जो है वो संगठन की ज़िम्मेदारी जो है ये है कि हम कैसे सरकार में जब आप शामिल हुए हैं पिछले 22 वर्षों में तो बहुत चुनौतियां थी, कार्यकर्ताओं के अंदर में असंतोष के भाव हैं, चारों तरफ पार्टी में हाहाकार मची हुई है। तीन दिन पहले धनबाद के वरिष्ठ कांग्रेस के नेता ने अपने जिला अध्यक्ष के खिलाफ एफआईआर किया। पलामू के जिला कांग्रेस अध्यक्ष अपने कार्यकर्ताओं को लेकर आलमगीर जी के पास गए कि आपके कार्यकर्ताओं को पीटा जा रहा है, इनके पॉकेट से जामताड़ा में पचास हजार रुपए की चोरी हो गई। राष्ट्रीय अध्यक्ष राष्ट्रीय नेताओं के पुतले जलाए गए, राष्ट्रीय नेताओं के खिलाफ नारेबाजी किए गए। ये चारों तरफ पार्टी खंड खंड में गुट में बटी हुई है। संगठन की मजबूती की ज़िम्मेदारी जो प्रदेश अध्यक्ष ये कहता हुआ चले, मुझे क्या, मैं न तो वार्ड काउंसलर बना, मैं ना तो विधायक बना, मैं ना तो सांसद बना, 1100 वोट लाकर मैं जो है इस प्रदेश का अध्यक्ष हूँ। मैं मैं दूसरे पार्टी से चुनाव लड़के आकर के यहाँ पर पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष हूँ। मैं जो है वो मंत्री पद का दर्जा प्राप्त किया। शायद आप लोगों को भी ये सब बोलते हैं, हम हट भी गए तो मेरा क्या, मुझे तो जो हासिल करना था हम सब हासिल कर ले। अगर देश भर के प्रदेश अध्यक्ष और राष्ट्रीय अध्यक्ष ये कहते चले कि मुझे क्या, मैं तो राष्ट्रीय अध्यक्ष बन गया पार्टी का, अब मैं रहूं या ना रहूं, ये है प्रदेश अध्यक्ष की जो है वो जबानी। ये जबानी होनी चाहिए प्रदेश अध्यक्ष की कि तेईस वर्षों में अगर हम यहाँ आए तो जनता से किए गए वादे को हम कैसा पूरा करेंगे। तो ये बातें नहीं हो करके वो अपना ढिंडो, ढिंडोरा तो जनता पीटती है बस। मैं तो कहूँगा मुख्यमंत्री महोदय से, मुख्यमंत्री जी गलती से डुमरी मत ले जाइएगा। अगर इसका पैर इतना मनहूसियत भरा है कि डुमरी में गए तो उसके चुनाव मनहूसियत पर उसका असर पड़ जाएगा, आपको नुकसान उठाना पड़ेगी। रामगढ़ तो जैसे तैसे वो आपके वजह से भी उतना वोट ले आए थे, इसलिए गलती से भी इनको मत ले जाइएगा डुमरी के उपचुनाव में, वरना जो मनहूसियत का सामना करना पड़ेगा आप खुद देख लीजिएगा।
तो ये थे हमारे साथ आलोक दुबे जी। अब हम लाल किशोर नाथ सहदेव जी से भी जुड़ेंगे। आपका क्या कहना है भैया, लगातार आप लोग राजेश ठाकुर जी के विरुद्ध बोलते आ रहे हैं, तो इसको लेकर कुछ कांग्रेसियों का बयान भी सामने आ रहा है कि कांग्रेस पार्टी में फूट डालने की कोशिश की जा रही है आप लोग कांग्रेस डेलीगेट्स के द्वारा। इस बयान को आप लोग कैसे देख रहे हैं?
नहीं देखिए, हम लोग जो उनकी कार्यशैली है उस पर हम लोगों ने सवाल उठाया है, बराबर उठाया है। और वो इसलिए उठाया है कि ये अभी जैसे जिस तरह से ये ढिंडोरा पीट रहे हैं कि दो साल हमारा पूर्ण हो गया, दो साल ज़रूर पूर्ण हो गया, लेकिन ये पूरा कार्यकाल जो है वो कार्यकर्ताओं का असंतोष भरा हुआ कार्यकाल रहा है, एक दूसरे पर विश्वास नहीं करने वाला समय रहा है, चुनौतियों का दो वर्ष रहा है, संघर्ष का रहा है। क्यों? क्योंकि हम सत्ता में थे और संगठन और हमारी जवाबदारी जो है पहले से ज़्यादा थी। एक और जहां सरकार के कार्यक्रमों को जब धरातल पर ले जाना था, वहीं कार्यकर्ता और पार्टी के जो सरकार में भागीदारी होनी चाहिए वो भी सुनिश्चित कराना था। तो ये अपने एजेंडा को फुलफिल करने के लिए पार्टी के एजेंडा और पार्टी के कार्यक्रम को पूरी तरह से इन्होंने फेल कर दिया। अब आप बोले कि ये बराबर बोलते हैं, क्या आप ये कल्पना कर सकते हैं कि 24 जिला अध्यक्षों की चयन में एक भी महिला का चयन नहीं होना, एक भी अल्पसंख्यक का चयन नहीं होना, एक भी जो यहाँ के कोर वोटर हैं, आदिवासियों को स्थान उचित नहीं देना, ये आप कल्पना कर सकते हैं। कांग्रेस में, कांग्रेस ही एक पार्टी है पूरे देश भर में जो सभी जाति धर्म और सबको लेके चलता है साथ, युवा को, महिला को, बुजुर्ग को, सबका एक समावेश होता है। तो ये सवाल हमने उठाया तो कौन सा गलत काम किया? हमने ये कहा कि जिसकी जैसी भूमिका है उसको वैसा पार्टी में स्थान देना चाहिए, कौन सा गलत काम किया? सरकार से आपको बात करना चाहिए कि हमने वादा किया है किसानों से कि दो लाख कर्ज माफ़ी करेंगे, कहाँ किया आपने कर्ज माफ़ी दो लाख रुपया? हमने वादा किया है कि बेरोजगारों को हर दो लाख बेरोजगारों को प्रतिवर्ष नौकरी देंगे, वो कब? अब तो आपको चुनाव में जाना है, ये तेईस है, चौबीस में आपको दोनों चुनाव में जाना है, तो आपको ये तो सरकार से आपने कभी बात नहीं किया। आप जब भी बात किए सरकार से तो फलना आदमी को बोर्ड में बना दीजिए, फलना आदमी को निगम में बना दीजिए, हमारा आदमी को आप बीस सूत्री में बना दीजिए, यही तो आपने बात किया।
तो क्या आप लोग दिल्ली कुछ करेंगे राजेश ठाकुर जी की विफलताओं को गिनाने में?
नहीं, देखिए, दिल्ली को हम लोगों ने सारी बातों से अवगत करा दिया है और दिल्ली इस बात को लेकर के गंभीर है, हाई कमांड गंभीर है। अब हाई कमांड को निर्णय लेना है, क्योंकि अगर हमको, हम सपना देखते हैं, कांग्रेस का एक एक कार्यकर्ता ये सपना देखता है कि 2024 में हम राहुल गांधी को देश का प्रधानमंत्री बनाएंगे। और खुद राहुल गांधी को देखिए कि जो भारतवर्ष में किसी नेता ने नहीं किया आज़ादी के पूर्व से लेकर अभी तक, वो काम राहुल गांधी जी कर रहे हैं, पूरे देश को एक सूत्र में बांधने का काम कर रहे हैं, छत्तीस सौ किलोमीटर पैदल चल रहे हैं और उस पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हाईकमान को के आंखों में धूल झोंकने का काम कर रहा है, हाईकमान को धोखा देने का काम कर रहा है। आपसे आपसे जनता दूर हो रही है, आपके जो कोर वर्कर थे वो घर बैठ गए हैं, आप आपको दिखा दिया रामगढ़ के उपचुनाव में, आपका सीटिंग सीट आप हार गए। हम प्रजातंत्र में राजनीतिक दल के कार्यकर्ता के रूप में काम करते हैं तो हमारी जो परीक्षा फल है वो क्या है? हम जनता के बीच जाते हैं, उनसे सहयोग मांगते हैं, जनता का सहयोग मिल रहा है का मतलब हुआ कि हमको चुनाव में सफलता यदि मिल रही है तो जनता हमें स्वीकार कर रही है, वरना जनता हमको जो है अस्वीकार कर रही है, जनता हमसे दूर जा रही है। हमारा जो 2019 में जो परिस्थितियां थी उसमें भारी बदलाव आया है। यहाँ एक सीट जीतने की हैसियत नहीं रह जाएगी पार्टी की अगर यही स्थिति रही तो। इसलिए हम चाहते हैं कि समय रहते अगर हम यहाँ से चौदह लोक लोकसभा के सीट गठबंधन में जीतना चाहते हैं तो इस नेतृत्व को हटाना होगा और यहाँ के लोकप्रिय आदिवासी चेहरा जो यहाँ के डिसाइडिंग फैक्टर हैं, आदिवासी हैं, अल्पसंख्यक हैं, अकलियत हैं, आदि यहाँ के मूलवासी हैं, ओबीसी हैं, कैटेगरी हैं, इन लोगों को आगे लेकर के चलना पड़ेगा। आप देख लीजिए पूरा बाईस साल तेईस साल का झारखंड का इतिहास।
जैसा कि आपने देखा किस प्रकार से आलोक दुबे और लाल किशोर नाथ सहदेव के द्वारा राजेश ठाकुर के दो साल की जो विफलताएं हैं उन्हें गिनाया गया है। Raftaar Media संवाददाता सौरभ राय, सहयोगी संतु के साथ रांची।